आ सभी भक्तजनों को सप्रेम नमन। भक्तों, एक जिज्ञासा है तो यह जिज्ञासा आई है कि भारत से प्रतिभा का पलायन क्यों होता है? क्या पलायन से सिर्फ़ नुकसान है या कुछ फ़ायदे भी है? ब्रेन ड्रेन की बात है। तो यह जो ब्रेन ड्रेन शब्द है, यह सबसे पहले इंग्लैंड में प्रयोग हुआ था, जब इंग्लैंड के कुछ साइंटिस्ट हैं, फाइनेंशियल एक्सपर्ट्स हैं, डॉक्टर थे, वे सब सब जो है अमेरिका जा रहे थे। तो वहाँ पर बताया गया था कि इससे बहुत आर्थिक नुकसान होता है। तो वहाँ पर इस शब्द का प्रयोग हुआ और उसके बाद जो है यह शब्द है बराबर प्रयोग में फिर तब से आ रहा है। ये शुरुआत में उन्नीस सौ तिरसठ में बताते हैं कि प्रयोग हुआ था। भारत में ब्रेन ड्रेन की समस्या बहुत ज़्यादा बताई जाती है। ये बताया जाता है कि तकरीबन पैंसठ प्रतिशत पूरे विश्व का पैंसठ प्रतिशत जो गमन हो रहा है अपने देश से जा रहे हैं तो उसका वो भारत का है। आप समझ सकते हैं कि 35 प्रतिशत में पूरा विश्व है एक तरफ़ और अकेला पैंसठ प्रतिशत में भारत है, तो ब्रेन ड्रेन बहुत ज़्यादा है यहाँ पर संख्या के मामले में। लेकिन कुछ एक्सपर्ट्स बताते हैं कि यह जो ब्रेन ड्रेन है जो कि इस तरह से दिखता है, ये चूँकि भारत की आबादी बहुत ज़्यादा है, उस लिहाज से यह प्रतिशत के हिसाब से तो कम है। जो भारत का प्रतिशत है आबादी का, उसके हिसाब से यह कम में से है, क्योंकि भारत की जनसंख्या ही बहुत ज़्यादा है। हालाँकि चीन की भी जनसंख्या ज़्यादा है, लेकिन चीन का पोजीशन दूसरा है। और कारण यह है कि चीन में जो है वो इंग्लिश उतनी नहीं बोली जाती है। भारत में इंग्लिश भाषा के कारण यहाँ के लोग विश्व के किसी भी देश में जाने में समर्थ हैं, रह सकते हैं। बताते हैं कि 2007 तक करीब सत्रह दशमलव आठ यानी एक दशमलव आठ करोड़ समझिए, सत्रह मिलियन, सत्रह दशमलव आठ मिलियन में से है तो एक दशमलव आठ करोड़ लोग भारत के डायस्पोरा बन गए हैं, बाहर चले गए हैं। यहाँ के बहुत विद्यार्थी बाहर चले गए हैं।
और यही समझिए कि भारत के लोग इंग्लैंड में, अमेरिका में, कनाडा में, ऑस्ट्रेलिया में, यूएई में, सऊदी अरबिया में बहुत ज़्यादा रहते हैं। हालाँकि रहते तो अन्य जगह भी हैं, लेकिन इन सब जगहों में बहुत ज़्यादा रहते हैं। और कनाडा में तो जैसे भारत के जो पंजाब क्षेत्र के लोग हैं, वे बहुत ज़्यादा रहते हैं। सिर्फ़ कनाडा में दो सौ दो हज़ार सोलह में उनतालीस हज़ार गए थे और 2019 में अस्सी हज़ार चले गए। आप समझ सकते हैं कि वृद्धि दर क्या है, लगभग डबल हो गए तीन वर्ष में। <clears throat> तो अब यह जो है, यह संख्या इतनी ज़्यादा हो गई है। यूएई में बताते हैं कि 35 लाख जो हैं वो भारत के लोग वहाँ पर रहते हैं। यूएसए में भारत के लोग जो हैं ये 27 लाख गए हुए हैं। सऊदी अरब में 25, ये सब वे हैं जो कि अभी हाल फ़िलहाल में सब जाने वाले में से हैं। 2015 से 2021 का डाटा है, या पहले से जो लोग रह रहे हैं और वहाँ जो वो बच्चे सच्चे पैदा कर रहे हैं तो बात छोड़ दें आप। तो इनकी संख्या बहुत ज़्यादा है और बढ़ती जा रही है। 2015 से 2021 के बीच में ये सरकार ने जो आंकड़ा दिया है उसके हिसाब से ये आठ लाख इक्यासी हज़ार दो सौ चौवन जो भारतीय हैं उन्होंने यहाँ की नागरिकता ही छोड़ दी भारत की, यानी वे अस्थायी रूप से वहाँ बस गए। और भारत में जो बताया जाता है, जो डेटा आया है वो यह है कि जो दसवीं क्लास और बारहवीं क्लास में जो नंबर वन रैंकर थे, यानी जो फर्स्ट आए थे दसवीं क्लास और बारहवीं क्लास में बोर्ड एग्जाम में, और उन्नीस सौ छियानवे से 2015 में, उसमें से आधे विदेश चले गए। ये डाटा है। बीस सौ दो हज़ार उन्नीस और दो हज़ार बीस में <clears throat> सरकार ने जो इसमें खर्च किए हैं वो छः दशमलव चार तीन लाख करोड़ रुपया खर्च किया है शिक्षा में, और उसमें से बहुत ज़्यादा फंड सब्सिडी में भी जाता है जो विद्यार्थियों को पढ़ाने में लगता है, उनको हम स्किल्ड करते हैं, तो उसमें बहुत ज़्यादा हम लोग का धन लगता है, हम ट्रेंड करते हैं, चाहे आईआईटी है, चाहे एमबीए हो, चाहे मेडिकल प्रोफेशन में जो लोग हैं, या बायोटेक्नोलॉजी में, केमिस्ट में, या चार्टर्ड अकाउंटेंट हैं, या लॉ प्रोफेशन के हैं, तो इस तरह के बहुत सारे लोग हैं। तो सरकार जो आंकड़े दे रही है, अच्छा अब इसके बाद है कि भारत के जो उद्योगपति भी हैं वे बहुत ज़्यादा जाए जा रहे हैं। अभी हाल फिलहाल में मुकेश अंबानी जो हैं उन्होंने भी भारत से बाहर जाने का प्लान बना लिया है। इंग्लैंड में उन्होंने खरीद भी लिया है, लंदन में, तो वहाँ वे शिफ्ट करने वाले हैं। तो बताते हैं कि करीब सात हजार जो है उद्योगपति ये 2019 में निकल गए। तो यहाँ से बहुत ज़्यादा उद्योगपति बाहर जा रहे हैं। तो अब यहाँ जो जा रहे हैं तो बाहर में क्या वे कुछ नाम धाम नहीं कर रहे हैं, तो वो नाम धाम कर रहे हैं, बाहर भी जा करके वहाँ वे सफल हैं। यहाँ से सफल होकर के, ट्रेंड होकर के, स्किल्ड होकर के, समर्थ होकर के ही बाहर जाते हैं, क्योंकि बाहर आपकी कदर तभी हो सकती है ना, नहीं तो बाहर कबाड़ को कौन पूछेगा, जो अनस्किल्ड है उन्हें कौन पूछेगा। हालाँकि कुछ अनस्किल्ड भी पहुँच जाते हैं, इधर उधर से जुगाड़ लगा करके पहुँच जाते हैं, वहाँ छोटे मोटे काम करते हैं, लेकिन अधिकतर भारत से क्वालिटी के लोग जाते हैं, यह बात तो अवश्य है। और इंदिरा गांधी के समय में भी यह था, तो इंदिरा गांधी का एक, मैं तो अभी नाम भूल रहा हूँ उसका, उसने कहा था कि brain drain is better than brain in drain. यानी यहाँ से प्रतिभा का पलायन हो जाना ज़्यादा अच्छा है बनस्पत की यहाँ पर वो प्रतिभा जो है वो नाली में पड़ जाए। तो आखिर आपने इसे नाली बनाया क्यों, एक प्रश्न यह उठता है। ऐसी गवर्नमेंट की आपने पॉलिसी क्यों बनाई कि यह एक नाली के रूप में तब्दील हो गया है? आप इसे बेहतर क्यों नहीं बना पाए? आप वह पॉलिसी क्यों नहीं ला पाए जैसे कि जो अमेरिका में है कि जिससे कि दुनिया के बेहतर से बेहतर जो है लोग यहाँ पर आए। आपकी ऐसी पॉलिसी है कि जो दुनिया के अन्य जो कबाड़ जगह के लोग हैं वे लोग यहाँ पर आ रहे हैं।
अफ़गानिस्तान से आ जाएँगे, पाकिस्तान से आ जाएँगे, सब बिना मतलब वाले आ जाते हैं, जिस, जिससे कि भारत की अर्थव्यवस्था अच्छी नहीं बल्कि खराब होगी और यहाँ आतंकवाद और पलेगा। ऐसे लोग बाहर से आते हैं यहाँ पर, बांग्लादेश से आ रहे हैं, वो म्यांमार से आ रहे हैं, सब रिफ्यूजी विफ्यूजी बेकार के लोग जिनका इकोनॉमिक वैल्यू कुछ नहीं है, जो कि इकोनॉमिक बर्डन है, बोझ है, और सिर्फ़ इकोनॉमिक नहीं एडमिनिस्ट्रेटिव बर्डन है, और यहाँ की डेमोग्राफी को बदल रहे हैं, यहाँ की आबादी बदल रहे हैं, यहाँ के संस्कृति के लिए खतरा है, यहाँ की सभ्यता के लिए खतरा है, वैसे लोग यहाँ पर आते हैं। यहाँ भारत को बेहतर बनाने के लिए नहीं आते हैं, भारत को और कैसे कबाड़ बनाया जाए उसके लिए आते हैं, और सरकार यहाँ उनको प्रोन्नत करती है। सरकार को भी अपने जो नियम है उसको बदलना चाहिए। जैसे अमेरिका में आप कबाड़ लोग नहीं जा सकते, वे लोग नहीं जा सकते जो अनस्किल्ड हैं, वे लोग नहीं जाते। तो आप नंबर वन को ही सिर्फ़ सिटीजनशिप दीजिए जो कि प्रतिभावान हो, वैसे लोगों को दीजिए, वैसे लोगों को प्रमोट कीजिए और बेकार लोगों को यहाँ से हटाइए जो यहाँ की अर्थव्यवस्था के लिए बोझ हो, बाहर से आए हुए हैं। ऐसे लोगों को यहाँ पर स्थान नहीं मिलना चाहिए, लेकिन यहाँ ऐसे मिलता है। अब अमेरिका की पॉलिसी देखें, अमेरिका विश्व के सभी अच्छे अच्छे प्रतिभा वालों को इकट्ठा कर रहा है। अमेरिका के ग्रोथ का बहुत बड़ा कारण है। <laughs> अमेरिका के अब यहाँ भारत के में तो एक वो भी चल गया था, एक जुमला भी चल रहा था कि पढ़ेगा इंडिया बढ़ेगा अमेरिका। <laughs> तो यह जुमला क्यों चल रहा था? अरे अमेरिका की एक पॉलिसी रही है शुरू से कि दुनिया के जितने भी बेहतरीन लोग हैं, कोई वैज्ञानिक है, कोई इंजीनियर है, कोई डॉक्टर है, कोई फॉरेंसिक एक्सपर्ट है, कोई बेहतरीन स्पोर्ट्समैन है, चाहे म्यूजिशियन है, चाहे डांसर है, कोई भी मतलब नंबर वन क्वालिटी का है किसी भी क्षेत्र का, चाहे स्कल्प्टर है, चाहे आर्टिस्ट है, उनको स्थान दिया जाए। यानी अमेरिका ने पॉलिसी बनाया है कि अमेरिका को बेस्ट टैलेंट की कंट्री बनाना है, और इसके लिए यह जरूरी है कि अमेरिका के भीतर ही जो प्रतिभा है उसको विकसित किया जाए और बाहर जो प्रतिभाएँ हैं उनको यहाँ पर लाया जाए और उनके माध्यम से विकास किया जाए। वे रहेंगे तो अन्य को भी प्रशिक्षित करेंगे, सिखाएँगे, पढ़ाएँगे, कुछ शेयर करेंगे। तो आपके यहाँ के जो बेस्ट साधु संत हैं वे भी अमेरिका चले जाते हैं। आपके यहाँ के जो अब विवेकानंद गए अमेरिका तभी भारत में उनका डंका बजा, नहीं तो भारत में थे तो कोई नहीं पूछ रहा था। तो भारत से विदेश क्यों जाते हैं? तो ये विवेकानंद का उदाहरण है। भारत में सिर्फ मजबूर लोग रह रहे हैं, ऐसा भारत ने बना दिया है अपने को।
और अमेरिका कहाँ है जो सिर्फ़ बेस्ट लोगों को लेता है। किसी भी क्षेत्र का आदमी हो, चाहे योगा का व्यक्ति हो तो वहाँ चला जाएगा, चाहे किसी का। तो भारत से पलायन करने का जो कारण है, वह यही है कि भारत में प्रतिभा की उतनी कदर नहीं है। प्रतिभा को उतने मौके भी नहीं मिलते हैं यहाँ। प्रतिभा की कदर नहीं है। यहाँ तो टुच्चे जो नेता हैं, गुंडे हैं, उनकी यहाँ पर कदर है। तो हम लोगों ने वैसी स्थिति बना दी, वैसी यहाँ पर प्रशासनिक और शासकीय स्थिति ऐसी बना दी है कि टुच्चे लोगों को यहाँ पर कदर किया जाता है। प्रतिभावान लोगों को यहाँ कोई पूछने वाला नहीं है। निष्काम भाव से सेवा करने वाले की यहाँ कोई कदर नहीं है। यहाँ तो सिर्फ़ खबरें आएँगी तो सिर्फ़ आतंकवादियों की आएँगी, इसकी उसकी खबरें। अमेरिका के अखबार को देखेंगे देखेंगे तो वहाँ पर प्रतिभावानों की खबरें आती है। यहाँ पर सिर्फ़ न्यूसेंस वैल्यू की खबरें आती है। समाचार पत्र देखिए या चैनल पर बहस देखिए तो बेकार की चीज़ों की कि बुर्का पहनना है कि नहीं पहनना है तो अनावश्यक चीज़ जिससे कि किसी देश का कोई विकास नहीं हो सकता है, सिर्फ़ विनाश हो सकता है, वैसी चीज़ों की खबरें आती हैं और उसी पर बहस छिड़ती है यहाँ। यहाँ यहाँ पर इस पर जो न्यूक्लियर फिजिक्स पर यहाँ बहस नहीं होगी, यहाँ पर रोबोटिक्स पर बहस नहीं होगी, यहाँ पर मेडिकल रिसर्च पर बहस नहीं होगी। आप टेलीविज़न के बहस देखिए, टेलीविज़न के बहस क्या है, यहाँ पर इकोनॉमिक्स पर बहस नहीं होगी। यदा कदा थोड़ी बस इकोनॉमिक्स पर यहाँ पर क्या बहस होगी, तो उसने घोटाला कर दिया, उसने घोटाला कर दिया, तो ये सरकार चोर है, वो सरकार चोर है। इकोनॉमिक्स की जो बारीकियाँ हैं, जो न्यूसेंस नुएंसेस हैं, तो आप न्यूसेंस वैल्यू और नुएंसेस इन दोनों की बहस आप नहीं करते हैं। क्या क्या उसमें कमियाँ हैं और कैसे कैसे उसकी अच्छाइयाँ हो सकती हैं, उसकी बारीकियाँ क्या हैं, उस पर नहीं होती है बहस। अनर्थक चीजों पर बहस होती है। तो यहाँ पर प्रतिभा को स्थान नहीं मिलता है। यहाँ पर सिर्फ़ जो उपद्रव कर सकते हैं उन्हीं का वैल्यू है, उन्हीं की पूछ है। प्रतिभा या अनजान प्रतिभा बस घूमती रहती है। न समाज पूछता है, न मीडिया वाले पूछते हैं, न बुद्धिमान पूछते हैं, न राजनीतिक पूछते हैं और न ही प्रशासक पूछते हैं। तो यहाँ वे रह के करेंगे क्या? उन्हें करने के लिए कोई प्रमोशन भी नहीं मिलता है। कुछ करना चाहें तो गुंडे सब आ जाते हैं, घेर लेते हैं उनको। टैक्स वसूल, सरकार टैक्स लेगी अलग, यहाँ पर ज़्यादा टैक्स सिस्टम है, इसलिए यहाँ के जो पूंजीपति हैं, जो व्यापार करने वाले, वे विदेश चले जाना चाहते हैं। यहाँ पूंजी क्यों लगाएँ, इतना ज़्यादा हैवी टैक्सेशन है। और सिर्फ़ सरकार टैक्स ले तो बात भी समझ में आती है, यहाँ राजनीतिक पार्टियाँ भी टैक्स लेती हैं, वो एक प्रॉब्लम है। और एक प्रॉब्लम है कि गुंडे भी टैक्स लेते हैं, और एक प्रॉब्लम है कि जो एनजीओ हैं, सोशल वर्किंग ग्रुप्स हैं, वे टैक्स लेते हैं। <laughs> सबके इतने इतने टैक्स दे करके तो उसको बचेगा क्या? तो वो यहाँ से चले जाना चाहता है। प्रतिभावान लोगों को खोजते हैं तो वो मिलता नहीं है। टाटा ने कहा था कि भारत में जो है प्रतिभावान लोग हमें मिल नहीं रहे हैं कंपनी में रखने के लिए। यहाँ नकल से पास कराने का सिस्टम चल रहा है, फर्जी डिग्री बांटी जा रही है। तो हम लोगों ने एजुकेशन सिस्टम को बिगाड़ दिया है। जो अच्छी संस्थाएँ हैं उसे जो कुछ प्रतिभावान निकलते हैं, या जो माता पिता अपने बच्चों को बहुत अच्छा से पढ़ाते हैं, पूरा ज़ोर जान से जी जान लगा देते हैं, धन खर्च करते हैं, सरकार भी सब्सिडी देती है और वे बच्चे भी खूब मेहनत करते हैं, तो वे जब तैयार होते हैं तो वे यहाँ से चले जाते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ उनकी पूछ ही नहीं है, यहाँ उनको वेज नहीं मिलता है। अमेरिका में यहाँ से तीन गुना से लेकर के छह गुना दस गुना तक वेज अधिक है। वे वहाँ जाना पसंद करेंगे, यहाँ रह के क्या करेंगे? यहाँ तो नौकरी खोजने में आधी उम्र उसकी बीत जाती है, चालीस बरस हो जाता है नौकरी खोजने में, काम खोजने में यहाँ पर दस पंद्रह बरस बीत जाते हैं ऐसे ही साधारण अच्छे अच्छे लड़कों के। यहाँ रह के वे करेंगे क्या? ये एक बहुत बड़ी समस्या है। और इसके लिए क्या है, सरकार इसके लिए जिम्मेवार है। आप अगर अच्छा माहौल नहीं बनाएँगे, उन, उनकी प्रतिभा के हिसाब से, यहाँ पर क्या है, यहाँ रैंक के हिसाब से वेतन है, प्रतिभा के हिसाब से नहीं है। एक ही रैंक में एक बेवकूफ टाइप का आदमी आ गया है, कहीं से नकल करके या इधर से उधर से या आरक्षण से आ गया है, उसे भी वही तनख्वाह मिलेगी, और एक प्रतिभावान व्यक्ति है उसे वही तनख्वाह मिलेगी। यहाँ जो बहुत काम करता है तो उसे मूर्ख समझा जाता है, उसे बुद्धू समझा जाता है कि देखो ये तो गधा है, खट रहा है। और जो इधर उधर लफाजी करके और घुसखोरी में जो वो रहता है, कनेक्शंस रहते हैं, वो खाली ऊपरी आमदनी के चक्कर में रहता है, उसे बहुत बुद्धिमान माना जाता है। इस तरह के जो माहौल हैं, इस माहौल से कैसे विकास हो सकता है? विकास की गति क्या होगी? ये तो भारत का धन्य भाग है कि इसके बावजूद भी विकास हो रहा है <laughs> क्योंकि यहाँ संसाधन इतने ज्यादा है। इसका मुख्य कारण यह है, नहीं तो ये बेदीन होकर के मर जाता। यहाँ का जो कल्चर हो गया है, वर्क कल्चर यहाँ का बहुत ही खराब है। हर जगह सिर्फ घूसखोरी की ही तो बात होती है, किसी भी सरकारी कार्यालय में ऐसा है। तो ऐसी स्थिति में कैसे रहेगा? यहाँ एजुकेशन सिस्टम भी करप्ट है, एजुकेशन की क्वालिटी बढ़िया नहीं है, तो इसके लिए भी बच्चे चले जाते हैं बाहर। हमारे बच्चे बाहर जाकर के पढ़ रहे हैं और बाहर जाके पढ़ रहे हैं, इसलिए इससे इंडिया को क्या है कि बहुत ज़्यादा बोझ पड़ता है। बताते हैं कि सत्रह बिलियन डॉलर भारत का हर वर्ष सत्रह बिलियन डॉलर बहुत ज़्यादा रकम होती है और हर वर्ष इतनी ज़्यादा रकम सिर्फ़ विद्यार्थियों के माध्यम से बाहर चला जाता है। भारत का विद्यार्थी बाहर पढ़ने जाते हैं। यूक्रेन जैसे छोटे देश में भारत के अट्ठारह हज़ार विद्यार्थी पढ़ रहे हैं। सोचने वाली बात है। भारत के विद्यार्थी ऑस्ट्रेलिया में पढ़ रहे हैं, इंग्लैंड में पढ़ रहे हैं, जापान में पढ़ रहे हैं, चाइना में पढ़ रहे हैं, मॉस्को में और रूस में पढ़ रहे हैं, हर विदेश में सब जा रहे हैं क्योंकि वहाँ पर सुविधाएँ बेहतर है। भले वहाँ की फ़ीस ज़्यादा है, सुविधाएँ बेहतर है, वहाँ उनके ग्रोथ की अपॉर्चुनिटी ज़्यादा है। तो कोई भी व्यक्ति जो प्रतिभावान व्यक्ति है वो वैसी ही जगह जाना चाहेगा जहाँ की उसकी अपॉर्चुनिटी बेहतर हो। तो ये सब जो रिपोर्ट हैं ये बहुत डराने वाले रिपोर्ट हैं। अब यही सोच सकते हैं आप कि भारत में एक रिपोर्ट जारी किया गया है कि ये मेडिकल काउंसिल का जारी किया हुआ रिपोर्ट 2400 भारतीयों पर एक डॉक्टर है। 2400 आदमी पर एक डॉक्टर है भारत में, और 1325 अमेरिकन पर एक भारतीय डॉक्टर है। <laughs> 1325 अमेरिकन पर एक भारतीय डॉक्टर है। सोच सकते हैं कि भारत में कितने डॉक्टर हैं। इंग्लैंड में डॉक्टरों की संख्या, इंग्लैंड के कुल डॉक्टरों में 30 परसेंट डॉक्टर तो भारत के हैं, 30 प्रतिशत डॉक्टर भारत के हैं और वे सबसे बेहतरीन टैलेंट है, कोई ऐरे गहरे टैलेंट नहीं है। तो वहां के विकास में वे बहुत बड़ा योगदान कर रहे हैं। अब इसे, अब भारत के जो बड़े बड़े उद्योगपति हैं वे सब सब बाहर जा रहे हैं तो क्या होगा, भारत की जो है अर्थव्यवस्था चरमराने लगेगी, क्योंकि वे पूंजी लेके चले जाएँगे। यहाँ जो टैक्स देते थे, रिवेन्यू देते थे, तो वे सब अब घटने लगेंगे। तो इतने इतने जो उद्योगपति वे जा रहे हैं वो खाली एक टैक्स के कारण ही नहीं जाते हैं, ये सब टैक्स तो लेते ही लेते हैं। इसके अलावा यहाँ पर सुरक्षा की प्रॉब्लम है उनके सामने। यहाँ आतंकवाद, देखिए मुकेश अंबानी जा रहे हैं, उन उनके जो वहाँ पर मुंबई में जो घर थे एंटीलिया, उसके सामने में जो है आतंकवादी सब यहाँ पर बम वम रख रहे थे, पुलिस के लोग मिले हुए थे, उसमें सरकार मिली हुई थी। तो ऐसे माहौल में उद्योगपति कैसे, भारत का जो टॉप बिजनेसमैन है वो कैसे रह सकता है? अब वह एक जाएगा तो उस तो बिजनेसमैन के तो साथी बिजनेसमैन से ही होते हैं, बड़े बड़े उद्योगपतियों के साथी उद्योगपति ही होंगे। तो एक जाएगा तो दूसरा कहेगा अरे यार तुम भी चलो, यहाँ करा के क्या करोगे, यहाँ तो ऐसे कब बम फूट जाए, कब तुम्हारे घर परिवार को तुमको उड़ा दिया जाए, और इन लोगों को टैक्स देते देते, इनको चंदा देते देते और उगाही देते देते तो हालत खराब है।
तो यहाँ उद्योगपतियों के रहने के लिए, प्रतिभावान लोगों के रहने के लिए हम लोगों ने जगह नहीं बनने दिया है। सारे जो न्यूसेंस एलिमेंट हैं, वे यहाँ हाईलाइट स्थिति में हैं। और फिर हम जो इसके खिलाफ कोई आवाज़ नहीं उठती है। यहाँ पर वोटिंग पड़ता है क्या? कौन किस जाति का है, कौन किस जाति का? इस आधार पर वोटिंग हो रहा है। इस आधार पर वोटिंग नहीं हो रहा है कि कौन हम ऐसे को चुने, ऐसे को बढ़ाएँ ऐसे मुद्दे हों जिसमें कि उद्योगपति यहाँ रहें, कैसे बिज़नेस का विकास होगा, कैसे आर्थिक विकास होगा। इस पर कहीं कोई चर्चा नहीं। ना वोट देने वाले को मतलब है, ना वोट लेने वाले को मतलब है, ना मीडिया को मतलब है, ना किसी को मतलब है। तो वे सब यहाँ क्या झंख मारेंगे बैठ के? तो ये जो <laughs> रिपोर्ट आई, ऐसा बहुत चर्चा जो होती रहती है मीडिया में तो कभी कभी ब्रेन ड्रेन पर चर्चा हो जाया करती है, गाहे बगाहे। लेकिन जिस भी देश में इसका महत्व तो नहीं रहेगा, इसके ऊपर ध्यान नहीं दिया जाएगा, कैसे उनको वापस लाया जाए उस पर नहीं सोचा जाएगा तो ये बुरी स्थिति को प्राप्त हो ही जाएगा। भारत के बहुत सारे लोग जो वहाँ गए हैं विदेशों में, उन्होंने बहुत सारे नाम भी कमाए हैं। भाई यहाँ से बेस्ट जाएगा तो वहाँ भी तो उसमें अभी इतने इतने जा रहे हैं तो उसमें से कुछ ना कुछ अच्छे तो निकलेंगे ही ना, जो कि वर्ल्ड नंबर वन पर पहुँच जाएँगे। लीना नायर है, जो कि चैनल के लीडर में से हो गई है। अभी पराग अग्रवाल न्यूज़ में आए थे, जो ट्विटर के सीईओ हो गए थे, और सत्या नडेला माइक्रोसॉफ्ट के हो गए थे। तो ये सब बहुत बेहतरीन काम कर रहे हैं। शांतनु नारायण है, इंदिरा नोई है, सब सब इतने पिचाई हैं, सुंदर पिचाई, जो अल्फ़ाबेट के हो गए हैं, आईबीएम के भी हो गए हैं, अरविंद कृष्णा। अभी हाल फ़िलहाल में गीता गोपीनाथ जो थी वो डिप्टी मैनेजिंग डायरेक्टर बन गई है आईएमएफ की। तो ये सब अच्छा नाम कर रहे हैं, तो सुन करके अच्छा लगता है। उसका उपयोग हम कितना कर सकते हैं अपने कनेक्शन से। भारतीय, ये ठीक है, भारत के लोग कुछ विदेश में भी रहेंगे तो वहाँ अपना वर्चस्व रहेगा, तो वहाँ पर हम लोग को भी एक फ़ायदा होगा कि वहाँ पर लॉबिंग कर सकते हैं। भाई अमेरिका जैसे देश में जहाँ भारत के बहुत लोग रहते हैं तो वहाँ भारत के लिए लॉबिंग करना आसान है कि वहाँ भारत के बहुत लोग हैं, तो भारत के खिलाफ में कोई पॉलिसी वहाँ जल्दी नहीं बन सकती है। इंग्लैंड में भी भारत के, के बहुत लोग रहते हैं तो इंग्लैंड में भी भारत के खिलाफ पॉलिसी जल्दी नहीं बनेगी, फ्रांस में भी नहीं बनेगी, बहुत ज़्यादा लोग रहते हैं। <clears throat> लेकिन हम कैसे बेस्ट टैलेंट को भारत लाएँ और हम खुद कैसे अमेरिका या उससे आगे निकलें, इसके लिए तो हमें एक बेहतर माहौल बनाना ही पड़ेगा। सरकार को ये योजना बनानी पड़ेगी कैसे हम बेहतर प्रतिभा को लाएँ। या ठीक है, कुछ एनआरआई सब जो हैं वो भारत भी आते हैं और यहाँ भी कुछ इंडस्ट्री लगाते हैं, लेकिन यहाँ पर वो ऐसा माहौल हम नहीं दे पा रहे हैं। यहाँ तो बस सत्ता के लिए राजनीतिक लोग अराजकता की छूट दिए हुए हैं। भाई मुस्लिम आतंकवादी सब यहाँ पर पैठ बनाए हुए हैं, बदमाश सब पैठ बनाए हुए हैं, लूट पाट मारो कब्जा करो माफिया, इन सब के साथ जो है सरकारें जुड़ जाती हैं। वे लोग अच्छे टैलेंट को यहाँ आने नहीं देंगे, बल्कि उन्हीं का ठग लेंगे या लूट लेंगे या धमका करके उनको भगा देंगे, उनका कब्जा कर लेंगे। इस मानसिकता के लोग यहाँ पर हैं। और ये मानसिकता कहाँ से आई है? ये मैं मैं मुझे दुख के साथ कहना पड़ता है, ये इस्लामिक मेंटालिटी है। किसी को बुरा लग सकता है सुन करके, लेकिन वास्तव में यह लूट और खसोट की जो मानसिकता है ऑर्गेनाइज्ड रूप से, ये इस्लामिक मानसिकता है। और उस मानसिकता को भारत ने अडॉप्ट कर लिया है। भारत में मुस्लिम आबादी बहुत ज़्यादा है और मुस्लिमों के वोट लेने के लिए उस मानसिकता को अडॉप्ट कर लिया है और इसके कारण भारत को बहुत यह झेलना पड़ रहा है। अब देखेंगे जो यहाँ से प्रतिभाशाली लोग जाते हैं तो उसमें संख्या किन लोगों की है? हिंदुओं की है। और जो अरब तरफ़ जाते हैं वे सब, सब मुस्लिम सब हैं। तो जो भी बेस्ट हैं मुस्लिम में, वे इधर अरब अरब की ओर पलायन करना चाहते हैं। जो हिंदू सब हैं वे England, America, Canada, Australia, Japan, Germany, France, Italy उधर जा रहे हैं। यह जो है ये रिलीजियस पैटर्न है। हमें इस हर एक पॉइंट पर ध्यान देना है कि आखिर कौन सा पॉइंट कहाँ पर है, कैसे हम उन लोगों को ला सकते हैं, हम भारत में कैसे बेहतरीन वातावरण बना सकते हैं कि यहाँ चाहे किसी भी जाति धर्म का व्यक्ति हो वो यहाँ पनप सके। अच्छा, और यहाँ पर फ्रीडम हो, लेकिन फ्रीडम के नाम पर अराजकता नहीं हो। और किसी भी बिजनेस को बढ़ाने के लिए यहाँ कम से कम लाल फीताशाही हो, जबकि लाल फीताशाही यहाँ बहुत ज़्यादा है। ये तो मोदी सरकार आई है तो कुछ हल्का फुल्का घटा है, लेकिन अभी भी बहुत ज़्यादा है। हर जगह पर उनको घूस चाहिए, हर फाइल जो मूव करेगा उसमें पैसे चाहिए।
यहाँ डिले किया जाता है, यहाँ डिले किया जाता है पैसे ही लेने के लिए सिर्फ़। यहाँ अड़चने डाली जाती है पैसा लेने के लिए, घूस लेने के लिए। तो सरकारों को सोचना पड़ेगा कि हम भ्रष्टाचार को कैसे रोकें। अब भ्रष्टाचार को रोकने के लिए टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करना पड़ेगा। आपको कैश मनी का फ्लो बंद करना पड़ेगा। आपको डिजिटल करेंसी चलानी पड़ेगी। आपको बैंक टू बैंक ट्रांजैक्शन करना पड़ेगा और ब्रेन स्कैन मशीन से सरकारी कर्मचारियों को गुजरना पड़े, ऐसा नियम बनाना पड़ेगा और हर सरकारी कर्मचारी जो है उसकी ब्रेन स्कैनिंग होनी चाहिए समय समय पर, ताकि उसने जो घूस वूस लिए हैं किसी से, किसी रूप में कैश के अलावा तो वो पकड़ में आए। तो इस तरह का डिटरेंस जब हम लोग करेंगे, तभी जा करके भ्रष्टाचार रुकेगा। और भ्रष्टाचार नहीं रुका तो फिर वो कहाँ से रहेंगे? भ्रष्टाचार के कारण है तो अपराधी भी पनपते हैं। आतंकवादियों को फंडिंग होती है। क्रिप्टो करेंसी में फंडिंग हो रही है। क्रिप्टो करेंसी को रोकने के लिए सरकार को नियम बनाने पड़ेंगे। तो सरकार उल्टे उसके ऊपर क्या करती है कि टैक्स लगाती है, उसको वाजिब ठहरा रही है एक तरह से। क्योंकि बड़े बड़े यहाँ पर भ्रष्ट लोग जो हैं, वे क्रिप्टो करेंसी में रखते हैं और सब सब ताकतवर लोग हैं, पैसे वाले लोग हैं, प्रभाव वाले लोग हैं, वे खुद ही शासक भी हैं, प्रशासक भी हैं और उद्योग में भी हैं। तो हम लोग यहाँ पर अभी बहुत ज़्यादा इस पर कार्य करना होगा हम लोगों को, तब जा कर के हम लोग जो ब्रेन ड्रेन है उसको हम न सिर्फ़ अपने देश के लोगों को आकर्षित कर सकते हैं, बल्कि दूसरे देशों के भी जो बेस्ट प्रतिभा है उसको हम लोग ला सकते हैं और इससे हम लोग का विकास हो सकता है। अब सरकार की अगर जो नीयत अच्छी हो और सरकार से भी ज़्यादा जनता में जागरूकता हो और जनता की नीयत हो, क्योंकि सरकार जो है जनता में जो नैरेटिव चल रहा होता है उसके हिसाब से रेस्पॉन्ड करती है, उसके हिसाब से व्यवहार करती है। तो जनता अगर आवाज़ उठाएगी तब तो कोई बात है। जनता और जनता कब आवाज़ उठाएगी? साधारण समय नहीं, सिर्फ़ वोट के समय में। वोट के समय में सिर्फ़ जाति की आवाज़ उठती है, इसीलिए कुछ भी नहीं हल होता है यहाँ पर। वोट के समय में ही असली मुद्दे उठने चाहिए और वोट के समय में ही असली मुद्दे नहीं उठते हैं। बेकार के मुद्दे हावी होते हैं, इसका कोई वैल्यू नहीं है कि अमुक ने ये कह दिया, अमुक ने वो कह दिया, उसने उसको गाली दे दी, उसने उसको वो कह दिया, वो आतंकवादी के साथ बैठा था, उसने उसके साथ खाना खाया था, उसके बदमाश के साथ संबंध है, यही सब मुद्दे होते हैं बिना मतलब के, जिसका कि कोई विकास में रोल नहीं है, सिर्फ़ विनाश में ही रोल हो सकता है। तो हमें ये सब सब नैरेटिव चेंज करने होंगे तो जा कर के हम भारत को एक विकसित देश बना सकते हैं। ओम। हरि।